नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 3 अप्रैल 2022 रविवार का दिन है और चैत्र मास शुक्ल पक्ष आज द्वितीया तिथि है और नक्षत्र है आज अश्विनी। अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर चालीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह है पाँच बजकर अंठावन मिनट पे और चंद्रमा की स्थिति रहने वाली है मेष राशि पर, यानी कि आपके लाभ भाव पे, इनकम भाव पे, एकादश भाव पे चंद्रमा पूरे दिन और रात्रि गोचर करेंगे, भ्रमण करेंगे। आज का जो अशुभ समय होगा वह तकरीबन शाम चार बजकर एक मिनट से लेकर शाम पाँच बजकर दो मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के को आज छह शुभ समाचार मिलेंगे, क्योंकि आज के दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। आज आपके कार्यों में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। मिथुन राशि के जातकों आज आप अधिक प्रसन्न दिखाई देंगे। आज आप अधिक मेहनत करके अधिक से अधिक धन लाभ अर्जित करते नजर आएंगे, विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। मिथुन राशि के जातकों आज माता दुर्गा के दूसरे दिन का पूजा करने का दिन है। आज माता ब्रह्मचारिणी की पूजा आराधना की जाएगी, क्योंकि इस समय चैत्र नवरात्रि चल रही है, तो आज दूसरा दिन है और दूसरे दिन माता ब्रह्मचारिणी की पूजा आराधना की जाती है। उन्हें इस दिन आप सफेद पुष्प और यानी कि सफेद वस्त्र और फल फ्रूट वगैरह सब कुछ उन्हें अर्पित करें, भोग लगाएं और उनकी पूजा करें, उनकी आरती करें और अपनी विशेष मनोकामना के लिए मिथुन राशि को उन्हें लौंग इलायची अर्पित करें, तो पूरे साल आपके घर में धन धान की कमी नहीं होगी और इनकम आय में बढ़ोतरी होगी, हर कार्य में सफलता मिलेगी। तो मिथुन राशि आपको आज कैरियर में अधिक प्रसन्न दिखाई देंगे। आज पढ़ाई लिखाई के क्षेत्रों में भी स्टूडेंट के लिए अधिक कामयाबी प्राप्त होगी। आज खान पीन के चीजों में भी आज आपको बेहतरीन मौके मिलेंगे। आज आपके जीवन में कुछ नयापन दिखाई देगा। मिथुन राशि के आपको आज आप कोई भी कोर्ट कचहरी के मामला चल रहा था पहले से, तो उसमें आज शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। यदि आप कारोबारी हैं तो आज आपको मिथुन राशि के कारोबार का विस्तार करते हुए दिखाई देंगे। आज आपको इनकम के स्रोत अधिक बढ़ेंगे, पहले से कहीं ज्यादा। हालांकि बेफिजूल खर्चों से बचना होगा, धर्म कर्म के कार्यों में खर्च करेंगे, क्योंकि इस समय चैत्र नवरात्रि चल रही है और आज दूसरा दिन है। माता भगवती दुर्गा की पूजा आराधना करने का दिन है, तो आज माता ब्रह्मचारिणी की पूजा आराधना करके दिन की शुरुआत करें। सूर्योदय से पहले उठें और उनको नमन करें और फिर नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण करके उनकी पूजा आराधना करें, एक दीपक जलाएं, अपनी मनोकामना हेतु पूजा करें। मिथुन राशि को आज पारिवारिक जीवन में खुशियां आएंगी। परिवार में कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है, पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकती है और आज के दिन थकान जो काम की वजह से पहले स्वास्थ्य में असर पड़ रहा था उससे राहत मिलेगी। आज आपके स्वास्थ्य का पूरा तरह से ध्यान देंगे, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, परिवार का सहयोग मिलेगा। आज आपके सोचे हुए कार्यों में उपलब्धि प्राप्त होगी।
मिथुन राशि के जातकों, आज आपके जीवन साथी से भी सहयोग प्राप्त होगा। आज आपके करियर में उच्च अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा तो सैलरी को लेकर और प्रमोशन को लेकर, पद प्रतिष्ठा मान सम्मान को लेकर पहला शुभ समाचार मिलेगा। मिथुन राशि के जातकों, आज के दिन विशेष रहने वाला है। आज महत्वपूर्ण लोगों से मेल मिलाप बना के रखेंगे तो विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। चूंकि आज रविवार का दिन भी है तो आज आप सूर्योदय को एक लोटा जरूर अर्घ्य दें तो विशेष मनोकामना के लिए रोटी गाय को खिलाएं तो अच्छा रहेगा आज के दिन। और आज दिन की शुरुआत से ही विशेष शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी, चाहे विदेश से हो या फिर आपके कारोबार को लेकर हो, क्योंकि आज बिजनेस व्यापार में भी आज आपको महत्वपूर्ण कोई डील को लेकर दूसरा शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी और तीसरा शुभ समाचार बैंक के क्षेत्र से लोन के रूप में होगा तो लोन भी मंजूर होगा और इनकम आय में वृद्धि होगी, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, लॉटरी सट्टा से लाभ होगा, आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा। मिथुन राशि को आज के दिन विशेष रहने वाला है। महत्वपूर्ण लोगों से मेल मिलाप बना के रखेंगे तो काफ़ी अच्छी स्थिति रहने वाली है। हर कार्य क्षेत्रों में आपको विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। जो कार्यों में आपके दिक्कतें आ रही थी, परेशानियां आ रही थी, वो आज के दिन दूर होने वाली है। मिथुन राशि के कार्य क्षेत्रों में आज आपको उपलब्धियों के साथ साथ मान सम्मान की प्राप्ति होगी। आज आप पार्टनर में अगर कोई काम चल रहा है तो पार्टनर्स में भी आज आपको विशेष लाभ होगा। एक दूसरे से पारदर्शिता रखना होगा, विश्वास और भरोसे के साथ, ईमानदारी के साथ आगे बढ़ने की जरूरत होगी। आज चूंकि आपके लाभ भाव पे चंद्रमा गोचर कर रहे हैं, पूरे दिन रात रहेंगे तो इनकम आय में वृद्धि होगी, बड़े भाई बहनों को सहयोग प्राप्त होगा, मान सम्मान की प्राप्ति होगी, सैलरी में वृद्धि होगी, धन आगमन के बड़े प्रबल योग बन रहे हैं, स्रोत बढ़ेंगे आज धन आने के, तो आज इनकम में तो बहुत ही अच्छी स्थिति रहेगी। चौथा शुभ समाचार यहाँ पर आपके पारिवारिक जीवन में खुशियाँ लेकर मिलेंगे, परिवार में तमाम खुशियाँ दस्तक देगी। अविवाहित जातकों के लिए यहाँ पर नए रिश्ते आएंगे तो खुशियाँ ही खुशियाँ मिलेंगी, उनके लिए शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी, नए रिश्ते तय होंगे। शादी विवाह के लिए यहाँ डेट फिक्स होंगे और शादी विवाह के लिए चर्चाएं होंगी। घर में कोई शुभ मंगल कार्यक्रम होंगे, चूँकि इसमें नवरात्रि चल रही तो इसमें वैसे भी शुभ मंगल कार्य तो होना ही है, साथ ही कथा वार्ता हो सकती है। माता भगवती के उपलक्ष्य में कुछ बेहतरीन कार्य कर सकते हैं। और आज मिथुन राशि को आज जीवन साथी का भी सपोर्ट मिलेगा, जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे, जीवन साथी के साथ मतभेद खत्म होगा, जीवन साथी आपके हर कार्य में आपकी मदद करेंगे, सहयोग देते नजर आएंगे। जीवन साथी से धन लाभ की प्राप्ति के योग बनेंगे। कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों में आज आपको विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। आज आपको संतान को लेकर यहाँ पर पांचवा शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी, यानी कि जो पांचवा शुभ समाचार होगा वो संतान की कामयाबी और तरक्की से और उपलब्धियों से, खासकर आपके नन्हे से मेहमान आपके घर में आने का यानी कि योग बन रहा है। और जीवन साथी से आप कुछ महत्वपूर्ण योजनाओं पर बातचीत कर सकते हैं। नए आगे आने वाले समय में अगर आप महिला हैं तो पुरुष से लाभ होगा आज के दिन, और अगर पुरुष है तो महिला से लाभ होगा आज के दिन। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी, मजबूती आएगी, आपके प्रेम संबंध काफ़ी बेहतर होंगे। कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे अपने पार्टनर को, उनके साथ काफ़ी अच्छी स्थितियां रहेंगी और पार्टनर के साथ नज़दीकियां बढ़ेंगी, उनके साथ घूमते फिरते नजर आएंगे। उनके साथ आप ज्वेलरी वगैरह कुछ खरीद सकते हैं, शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं, कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें खरीदारी कर सकते हैं। इसमें घर परिवार के लिए सुख साधनों में वृद्धि करेंगे, घर की ज़रूरत की चीज़ों की भी पूर्ति कर सकते हैं। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। राजनीतिक क्षेत्र में जुड़ाव और लगाव बना के रखेंगे तो विशेष लाभ होगा।
छठवां शुभ समाचार यहाँ पर मिलेगा आपके स्वास्थ्य को लेकर। स्वास्थ्य को लेकर जो समस्याएं थी वो अब दूर होंगी। आपके घर परिवार में, चाहे वो माता पिता को हो या फिर आपके जीवन साथी को हो या संतान को लेकर या स्वयं को लेकर हो, तो स्वास्थ्य में सुधार होगा और आपको शिक्षा के क्षेत्र में भी शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। यानी कि शिक्षा के क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे, अच्छा लाभ होगा। कंपटीशन की तैयारी, एग्जाम की तैयारी में जुटे हुए हैं, प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में जुटे हुए तो लाभ होगा। बेहतरीन संस्थाओं में दाखिला लेने का मौका मिलेगा। विदेश जाने के लिए भी शुभ शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी या फिर विदेशी कंपनी से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। यानी कि विदेश जाने का जो सपना था वो पूरा होगा और महत्वपूर्ण लोगों से मेल मिलाप बना के रखेंगे तो काफ़ी अच्छी स्थिति रहने वाली है। कुल मिला के कहा जाए तो आज के दिन मिथुन राशि को बहुत अच्छा रहने वाला है। बड़े लोगों से, मान सम्मानी व्यक्तियों से मेल मिलाप बना के रखेंगे तो आज आपको लाभ होगा। रिश्तेदारों के साथ आज नज़दीकियाँ बढ़ेंगी। खासकर आज आप अपने घर परिवार के लिए भी महत्वपूर्ण कार्य करते नजर आएंगे। गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे। साथ ही साथ आज अपने घर के साथ साथ अपने सुख साधनों में वृद्धि करेंगे। कुछ महत्वपूर्ण कार्य जो काफ़ी समय से अधूरे थे वो कार्य आज आपके पूरे होंगे। तो कुल मिलाकर कहा जाए तो मिथुन राशि को आज के दिन बहुत विशेष रहने वाला है। जमीन प्रॉपर्टी खरीदारी कर सकते हैं। शेयर मार्केटिंग में आज पैसा इन्वेस्ट करके अच्छा खासा मुनाफा कमाने का आइडिया आपके मन में आ सकता है। दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा, मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा और आज शत्रु विरोधी गतिविधियां भी आज यानी ज़्यादा सक्रिय नहीं रहेंगी और आपके कामों में कोई भी अड़चन नहीं आएगी। तो आज यानी कि कई तरह से कामयाबी मिल रही है, कई तरह से शुभ समाचारों की प्राप्ति हो रही है। आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर नीला और भाग्य साथ निभा रहा आपका तकरीबन 80%। तो दोस्तों जाते तो वीडियो को लाइक जरूर करें, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिएगा। साथ ही बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय शनिदेव।